Finding the derivative of x at x equal to one, यानी कि पहली बात तो देखिए इस फंक्शन का हमें क्या निकालना है, डेरिवेटिव निकालना है। आपको ये बात समझ में आनी चाहिए। और कहाँ पे निकालना है, x इक्वल टू वन पे। तो देखिएगा कि इसका सॉल्यूशन क्या करते हैं हम, ठीक है, यहाँ पे तो यहाँ से देखिएगा कि सॉल्यूशन में अपने पास देखिए फंक्शन तो क्या है, f of x equal to तो एक्स है and x equal to a कितना है यहाँ पे वन है। यहाँ तक क्लियर है आपको। तो यहाँ से क्या करेंगे हम, देखिएगा कि एफ ऑफ डैश एक्स, यानी कि यहाँ पे क्या निकालना पर्टिकुलर पॉइंट वन पे, तो यहाँ पे देखिएगा कि ए वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे और वो आएगा एफ ऑफ, यहाँ से देखिएगा कि लिमिट आने वाली है, limit h tending to zero है और एफ ऑफ ए प्लस का एच माइनस का एफ ऑफ ए अपॉन में एच। यहाँ तक क्लियर है आपको। तो यहाँ से देखिएगा कि गवर्नमेंट पहले तो ए दी हुई है वो रखते हैं यहाँ पे, तो देखिएगा कि ए तो कितना है, एफ ऑफ डैश है और कहाँ पे वन पे, और ए की वैल्यू तो वन है, limit h tending to zero है और यहाँ से एफ ऑफ वन प्लस का एच माइनस का एफ ऑफ वन अपॉन में एच, ये बात। अब देखिएगा कि क्या करने वाले हम, तो यहाँ से देखिए गवर्नमेंट ने फंक्शन दिया है आइडेंटिटी, यानी f of x equal to x. अब उसमें ये जो यहाँ पे एक्स को क्या रखा हमने वन प्लस एच, तो वो पुट कर देंगे भाई, यही तो है फंक्शन, तो ये बोल रहा है। तो limit h tending to zero है और यहाँ से क्या आएगा वन प्लस का एच है और यहाँ पे फंक्शन की वैल्यू वन है अपॉन में एच है। यहाँ तक क्लियर है। तो यहाँ से देखिएगा कि जैसे आप इसको सोल्व करोगे तो यहाँ से वन से तो वन जाएगा, तो ये वन एच माइनस का वन अपॉन में एच, तो यहाँ से क्या बचेगा लिमिट एच अपॉन में एच बाई एच, और ये क्या आ जाएगा लिमिट वन यहाँ तक। तो इसका जो डेरिवेटिव आया अपने पास, जो एफ ऑफ डेरिवेटिव वन आया वो क्या आएगा वन, और ये अपने पास क्या होंगे आंसर होंगे।